Hi guys, I am Vivek Shankar. Guys, previous video में मैंने salt bridge, electrode potential and factor affecting electrode potential as well as Nernst equation के बारे में डिस्कस किया था। आज मैं आप, आज मैं अपने वीडियो में representation of half cell reaction, complete cell reaction और कुछ बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल डिस्कस करूंगा। गाइस, बिना देर किए हम लोग आज अपने टॉपिक पर आते हैं और डिस्कस करते हैं half cell, those reaction, representation and Nernst equation for cell. जैसा कि मैंने अभी आपसे क्या बोला, half cell, those reactions, representation and Nernst equation for cell. There are two types of half cell. दो प्रकार के हाफ सेल होते हैं। मैंने आपको पहले ही वीडियो में डिस्कस करा था कि हाफ सेल जो होंगे वो दो प्रकार के होंगे, एक एनोड हाफ सेल होगा और एक कैथोड हाफ सेल होगा। एनोड हाफ सेल हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पे प्रेजेंट होता है, कैथोड हाफ सेल हमेशा राइट हैंड साइड पे प्रेजेंट होता है। एनोड हाफ सेल हमेशा नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है और कैथोड हाफ सेल हमेशा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है। गाइस, याद है आपको मैंने बनवाया था कंस्ट्रक्शन ऑफ गैल्वेनिक सेल में ये सारी चीजें। चलिए आगे आप बढ़ते हैं। अब सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे एनोड हाफ सेल के बारे में। इसके बारे में डिस्कस करेंगे एनोड हाफ सेल के बारे में। तो half cell at which oxidation take place is known as anode half cell. ये बेटा क्या है मेरा, anode half cell is negative terminal of the battery. ये किसी बैटरी का क्या होता है बेटा, नेगेटिव टर्मिनल होता है। तो बेटा एनोड हाफ सेल है क्या, half cell at which oxidation take place. ऐसा हाफ सेल जहां पर ऑक्सीडेशन होता हो उसी को हम लोग एनोड हाफ सेल बोलते हैं। और ये किसी बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल होता है। कौन सा टर्मिनल होता है बेटा, बिल्कुल सही, नेगेटिव टर्मिनल होता है। आप बात करते हैं एनोड हाफ सेल रिएक्शन की। तो आपको पता है गाइस कि मैंने आपको बोला है ना कि यहाँ पर क्या होना है, ऑक्सीडेशन होना है। यहाँ पर क्या होना है, ऑक्सीडेशन होना है। तो सपोज करिए मेरे पास जिंक रॉड है, तो अब जिंक में जिंक सॉलिड होगा रॉड के फॉर्म में। अब जब वो दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो जिंक एक्वस आयन में आ जाएगा बेटे। और स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो इसका होता है जिंक का, वो होता है प्लस का 0.76 वोल्ट। कितना होता है बेटा, प्लस का 0.76 वोल्ट। बेटा वी मैंने वोल्ट के लिए रखा हुआ है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में चल रहा हूं, आप पूरा लिख के चलिएगा अपनी कॉपी में, ठीक है गाइस। चलिए अब हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं, क्योंकि इसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन जो पोटेंशियल है ये क्या है बेटा, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, और इसको हम लोग स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बोलते हैं, ई नॉट ओ पी और एस ओ पी। इन दोनों का मतलब सेम है बेटा, बिल्कुल सेम। स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बोल दूं, देखिए चाहे स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बोल दूं, चाहे ई नॉट ओ पी बोल दूं, ई नॉट का मतलब भी electrode potential at standard condition होता है। पिछले वीडियो में मैंने ये डिस्कस किया था।
और हम इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं? अब क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऑक्सीडेशन में क्या हो रहा है, जिंक सॉलिड जिंक आयन में जा रहा है, तो हम लोग उसको इस तरह से लिख सकते हैं, E naught Z N solid single vertical line zinc aqueous ion. Single vertical line बेटा फेज को डिफरेंस करती है, फेज को अलग करती है। तो सिंगल वर्टिकल लाइन का आपको ध्यान में रखना है कि वही सिंगल वर्टिकल लाइन लगेगी जहां पर फेज डिफरेंस होगा। बेटा एक देखिए जिंक सॉलिड में, दूसरा एक्वस में, मतलब लिक्विड स्टेट में, तो it means that दोनों में क्या है बेटा, फेज का डिफरेंस है, एक सॉलिड है एक लिक्विड है, तो वहां पर हम सिंगल वर्टिकल लाइन का यूज करते हैं। क्योंकि इस पूरे प्रोसेस में केवल दो इलेक्ट्रॉन का डिफरेंस आ रहा है, दो इलेक्ट्रॉन लूज करे जा रहे हैं, तो एन की वैल्यू मेरे लिए क्या होगी, एन की वैल्यू नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते थे, एन, एन का मतलब स्मॉल एन का मतलब क्या होता था, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या number of transfer of electron, number of lose of electron, number of gain of electron. तो कितना है एन का वैल्यू यहाँ पर दो है। चलिए आइए हम लोग यहाँ पर नर्न्स्ट इक्वेशन को फॉलो करते हैं, लगाते हैं यहाँ नर्न्स्ट इक्वेशन कैसे लगाएंगे गाइस देखिएगा। ई मतलब स्टैंडर्ड, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, electrode potential at any condition, याद है ना आपको ई का मतलब और ई नॉट का मतलब मैंने बताया था electrode potential at standard condition. तो E Z N solid by Z N aqueous is equal to E naught Z N solid by Z N plus two aqueous minus zero point zero five nine divided by two log concentration of product upon concentration of reactant होता था। तो बेटा गाइस आप बताओ, ये तो रिएक्टेंट है और ये क्या मेरा प्रोडक्ट है, तो कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट मैंने क्या रखा है यहाँ पर, Z N plus two aqueous, और इसके नीचे क्या आना चाहिए था बेटा, जेड एन सॉलिड। अब मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड कंडीशन में इन केस ऑफ सॉलिड और लिक्विड इन प्योर स्टेट में उसको हम यूनिटी मान लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर Z N plus two solid, Z N solid की जगह वन रख दूंगा तो मेरा यही बन के आएगा, ये फॉर्मूला बन गया। आपने पढ़ा था next equation E is equal to E naught minus zero point zero five nine by N log concentration of product upon concentration of reactant. ये आपने पढ़ा था, पिछले वीडियो में भी मैंने डिस्कस किया था इसके बारे में, आपको याद रखना चाहिए। पूरी नर्न्स्ट इक्वेशन का पूरा डेरिवेशन मैंने कराया वहां पर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देखिए, बाद में ये वीडियो देखिएगा, बहुत जरूरी है क्योंकि उसके बिना ये आप समझ ही नहीं सकते। तो गाइस बिल्कुल सही, आपने बिल्कुल सही करा कि मैंने ई के जी के बिल्कुल वही रखा है। आपका रिप्रेजेंटेशन का मेथड मैं बता रहा हूं, एक एक रिप्रेजेंटेशन का मेथड आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे, कैसे लिखोगे। बेटा लिखने का मेथड कोई नहीं बताता, लिखना आपको अपने मन से पड़ता है। बट मैं आज आपको यहाँ पर Electrochemistry में रिप्रेजेंटेशन, लिखने का मेथड, सारी चीजें, मतलब पूरा पैकेज है, सब कुछ बताऊंगा, कुछ नहीं छोड़ूंगा। अब इन जनरल, इन जनरल में आप कैसे लिख सकते हो, इन जनरल एन जो आपका एनोड हाफ सेल है उसको हम लिख सकते हो E O P is equal to E naught O P. तो ई ओ पी क्या है, electrode potential है ना, या बोल सकते हैं electrode oxidation potential at any condition. इसको क्या बोलेंगे? Electrode potential, sorry, electrode oxidation potential at standard condition minus zero point zero five nine by N log concentration of ion. क्योंकि बेटा जब ऑक्सीडेशन होता है तो लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, तो लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन हमेशा सॉलिड से एक्वस में आता है, जैसा आपने देखा जिंक के केस में, जिंक सॉलिड से जिंक एक्वस में गया है, तो मतलब प्रोडक्ट तो आपका आयन ही रहेगा ना, तो सॉलिड की जगह तो आप यूनिटी ले लेते हो वन, तो जब नीचे डोमिनेटर में वन है तो वन रखने की कोई जरूरत ही नहीं है, तो आप डायरेक्ट इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है आपके हाफ सेल के लिए। अब सेम मेटल एसओपी, बहुत ध्यान से समझिएगा मेरी बात बेटा, यहाँ पर बिना इसके न्यूमेरिकल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। इस चीज को समझ लो, पूरी चीजें समझ में आने लगेंगी, एक एक चीज समझ में आने लगेगी। सेम मेटल का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो भी हो इक्वल होता है minus standard reduction potential. Suppose करिए जिंक का जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है वो 0.76 वोल्ट है, बट इसका रिडक्शन, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कितना होगा, इसका माइनस का 0.76 वोल्ट हो जाएगा बेटा। केवल साइन में चेंजमेंट आएगा, प्लस का है तो माइनस में चला जाएगा, माइनस का है तो प्लस में चला जाएगा। वैल्यू नहीं बदलती बेटे, वैल्यू कांस्टेंट रहती है। अब खुद सोचो, अगर मैं यहाँ पर आयन का कंसंट्रेशन बढ़ा दूँ तो यहाँ पर मेरा जो इलेक्ट्रोड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है, इलेक्ट्रोड ऑक्सीडेशन जो पोटेंशियल है एट एनी कंडीशन, वो डिक्रीज कर जाता है। देखिए ना रिलेशन दिखा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है भाई, एक को बढ़ाओगे दूसरा घटेगा, बिल्कुल सही। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं बात करता हूं अपने दूसरे हाफ सेल की, जिसको हम लोग बोलते हैं cathode half cell, which is present at the right hand side. ये राइट हैंड साइड पे प्रेजेंट होता है, जैसा मैंने आपको गैल्वेनिक सेल में बताया था। तो cathode half cell, half cell at which reduction take place, वहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा था, यहाँ पर क्या होना बेटा, रिडक्शन। आपको पता है कैथोड पे रिडक्शन होता है, is known as cathode half cell. It is present of right hand side of the cell. It is the positive terminal of the battery और सेल। ये पॉजिटिव टर्मिनल होता है किसी भी सेल का या बैटरी का, उसे हम लोग कैथोड बोलते हैं। सपोज करिए मेरे पास copper plus two aqueous ion है, अब ये दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो कॉपर सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो गया? कॉपर सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हो बेटे कि जो कॉपर आयन है वो दो इलेक्ट्रॉन को गेन करके कॉपर सॉलिड में चला गया है। और जब वहाँ जिस प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन को गेन किया जाता है उस प्रोसेस को हम लोग रिडक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटे? रिडक्शन। तो चलिए आइए देखते हैं। देखिए इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल चाहे लिखूं, चाहे ई नॉट आरपी लिखूं, चाहे एस आर पी लिख दूँ, चाहे ई नॉट आरपी लिख दूँ, ये दोनों का मतलब सेम होता है।
चाहे मैं ये लिख दूं, देखिए यहां क्लियर नहीं लिखा हुआ, फिर भी मैं यहां क्लियर लिख दूं कि E naught of C U plus two ion by C U solid aqueous, इस तरह से भी आप उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये मेथड है आपको लिखने का, समझने का। चलिए अब यहां पर भी आप क्या करिए, ये आपका सेल रिएक्शन हो गई। अब यहां पर नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करते हैं। नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई किया तो नर्न्स्ट इक्वेशन क्या होती थी, E is equal to E naught minus zero point zero five nine divided by N log concentration of product upon concentration of reactant. यही तो आपको बताई थी। अब ई की जगह मेरा जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है वो रिडक्शन इलेक्ट्रो, रिडक्शन, इलेक्ट्रोड रिडक्शन पोटेंशियल है मेरे पास, तो हम क्या लिखेंगे, E copper plus two aqueous ion silver verti-, single vertical line क्या बेटा शो करती थी, मैंने बताया था, हाँ बिल्कुल सही, ये फेज को डिफरेंस करती है। ये किसको मैं डिफरेंस बताती है, फेज में। तो देखिए यहाँ पर आपका C U plus two aqueous है और यहाँ पर क्या है, सी you solid है। तो जो सिंगल वर्टिकल लाइन दिख रही है किसके लिए बेटा मैंने लगा रखी है, फेज के लिए। और आप यहाँ क्या देख रहे हो, यानी ये जो है आपका रिएक्टेंट है, ये आपका प्रोडक्ट है, यानी ये रिएक्टेंट से ये प्रोडक्ट कब बना होगा, जब इसने दो इलेक्ट्रॉन गेन करे होंगे। इट मीन दैट ये रिडक्शन पोटेंशियल की बात कर रहा है, ये रिडक्शन पोटेंशियल को रिप्रेजेंट कर रहा है एंड ये standard reduction potential of copper को रिप्रेजेंट कर रहा है। Minus zero point zero five nine divided by two, divided by two क्यों आया, क्योंकि दो ही इलेक्ट्रॉन ये एक्सेप्ट कर रहा था बेटे। कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा था, सिर्फ दो electron. Log concentration of product, product क्या है बेटा मेरे पास, प्रोडक्ट तो सॉलिड है ना, कॉपर सॉलिड, और इनके साथ प्योर सॉलिड यूनिटी लेते हैं, मैंने वन लिखा है इसलिए। अपॉन आपका रिएक्टेंट क्या है, concentration of C U plus two aqueous ion, मैंने यहां लिखा है, देखिए दिख रहा है आपको, बिल्कुल सही। अब मैं क्या चाहता हूं, इसमें थोड़ा और मॉडिफिकेशन कर दूं। Same C U E C U plus two ion by C U is equal to E naught C U plus two ion by C U. अब मैं यहां पर निगेटिव था, यहां पर पॉजिटिव करते तो ये चेंज हो जाएगा लॉग में, तो मैंने plus zero point zero five nine divided by two log concentration of आपका रिएक्टेंट आ गया। और रिएक्टेंट क्या है बेटा आपका, C U plus two ion, इसका जो कंसंट्रेशन होगा वो हम यहां लिखेंगे। इन जनरल, जनरल में क्या करेंगे, reduction potential at any condition is equal to reduction potential at standard condition plus zero point zero five nine divided by N. N क्या है, the number of electron and log concentration of ion of reactant. याद रखिएगा बच्चे। और ये जो आप रिलेशन देख रहे हो ये रिलेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का है। अगर मैं आयन का कंसंट्रेशन बढ़ाता जाऊंगा तो मेरा रिडक्शन पोटेंशियल भी बढ़ता जाएगा एट एनी कंडीशन। ये जो ई है वो मैंने पहले बताया था कि ये reduction potential at any condition है। अब अगर ई नॉट लिखा होता तो reduction potential at standard condition हो जाता।
आगे देखें, अभी आपको मैंने दोनों हाफ सेल के बारे में बताया, एनोड हाफ सेल के बारे में बताया, कैथोड हाफ सेल के बारे में बताया। अब मैं आपके सामने रखूंगा complete galvanic cell, its reaction, its representation and Nernst equation. अब आप पूरे कंप्लीट सेल की बात करेंगे। अब मैं anode half cell, cathode half cell को एक साथ रखूंगा, एक साथ रख के उनका रिप्रेजेंटेशन दिखाऊंगा, कैसे लिखते हैं सेल को, कैसे आप रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे आप सेल रिएक्शन को लिखते हैं, कैसे आप कैलकुलेशन करते हैं, कैसे नर्न्स्ट इक्वेशन आप अप्लाई करते हैं, वो सारी मेथड मैं आपको यहीं सिखाऊंगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है बेटा मेरा, इसको आप मिस मत करना, बिल्कुल भी मिस मत करना। मैं थोड़ा इसको लेंदी इसलिए बनाऊंगा ताकि आपको एक ही वीडियो में काफी चीजों का पूरे अच्छी तरह नॉलेज हो जाए। अब galvanic cell formed by the combine of two half cell. भाई गैल्वेनिक सेल कैसे बनता है? जब दो हाफ सेल को हम क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, anode half cell cathode half cell को जोड़ देते हैं with the help of salt bridge. बिल्कुल सही, सॉल्ट ब्रिज के बारे में बेटा याद रखना, अभी होमवर्क दूंगा अब पूछूंगा भी, उसके फंक्शन पूछ सकता हूं, लिमिटेशन पूछ सकता हूं, कंडीशन पूछ सकता हूं, तो उनके बारे में आपको पढ़ के रखना है बेटे। तो galvanic cell is formed by the combine, combine of two half cells through conducting wire and salt bridge. भाई दो हाफ सेल को मैं कंडक्टिंग वायर और सॉल्ट ब्रिज के थ्रू क्या कर सकता हूं, उसको जोड़ता हूं, तब मेरा क्या बनता है, एक कंप्लीट गैल्वेनिक सेल बनता है, अ कंप्लीट गैल्वेनिक सेल। चलिए आगे चलते हैं। ये आपको मैंने बता रखा पूरा डायग्राम। ये आपका क्या है बेटे, आप बहुत अच्छी तरह जानते हो, ये आपका लेफ्ट हैंड साइड पे है तो ये आपका एनोड हाफ सेल है, ये बेटा आपका कैथोड हाफ सेल है, ये कंडक्टिंग वायर है, ये बेटा सॉल्ट ब्रिज है। इस तरीके से मैंने एक कंप्लीट सेल को यहां पर आपके सामने बनाया है, रफली बनाया है बेटे। इससे पहले मैंने गैल्वेनिक सेल को कंप्लीट कंस्ट्रक्शन मैंने दिखाया है अपनी वीडियो में, इससे पहले प्रीवियस वीडियो में मैंने उसको डिस्कस किया है बेटे। आप चाह, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके पहले वहां देख भी सकते हैं, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आप समझिए, अब दो हाफ सेल है मेरे पास, उनको मैंने जोड़ा है, किसके साथ जोड़ा है, कंडक्टिंग वायर और सॉल्ट ब्रिज के साथ जोड़ा है। तो आप बताओ एनोड हाफ सेल में आपका कौन बैठा होगा, एनोड हाफ सेल में आपका ऑक्सीडेशन होगा और कैथोड हाफ सेल में आपका रिडक्शन होगा। तो ऑक्सीडेशन कहाँ हो रहा था, मान लीजिए मैंने जिंक लिया है तो जिंक ऑक्सीडाइज होकर किसमें जाएगा, zinc solid Zn plus two ion में जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। अब आप बताइए इसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, क्या होता है? बिल्कुल सही, क्या होता है बेटा? 1.76 वोल्ट। कितना होता है बेटा? 1.76 वोल्ट। सॉरी गाइस, 1.76 वोल्ट नहीं, 0.76 वोल्ट होता है। कितना होता है बेटा? 0.76 वोल्ट। प्लीज करेक्ट इट, तुरंत फौरन करेक्ट करिए उसको। बिल्कुल करेक्ट कर लिया आपने। जिंक सॉलिड से zinc plus two aqueous ion में आया, दो इलेक्ट्रॉन लूज करा, उसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या आया बेटा? 0.76 वोल्ट। आप इसको रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं? E naught of Z N solid by Z N plus two aqueous ion, क्योंकि आपको यहाँ ऑक्सीडेशन दिखाना, ऑक्सीडेशन में जैसे आप रिएक्शन लिखते हैं, देखिए शॉर्ट ट्रिक देखिएगा, जैसे आप रिएक्शन लिख रहे हैं, यहाँ पर आपका सॉलिड है, बाद में आपका एक्वस है, तो वैसे ही आपको लिखना है, पहले सॉलिड बाद में एक्वस। इट मीन दैट तब आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल के बारे में बात करें। अगर आपने इसको उल्टा लिख दिया तो रिडक्शन पोटेंशियल हो जाएगा, इसलिए बहुत ध्यान से समझिएगा इसको। अब इसी की जगह मेरा दूसरा जो कैथोड हाफ सेल में कॉपर था, कॉपर एक्वस ने दो इलेक्ट्रॉन को गेन किया, कॉपर सॉलिड में आ गया। अब यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, यानी कि रिडक्शन हो रहा है यहाँ पर, और रिडक्शन हो रहा है तो इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा बेटा? इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है, बिल्कुल सही, इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है माइनस का 0.34 वोल्ट। बेटा माइनस नहीं, यहाँ पर प्लस है बेटा, ठीक है, उसको करेक्ट, करेक्ट करिए तुरंत, गलत लिख गया होगा, हाँ बिल्कुल सही। हाँ मैंने क्या बोला, copper plus two aqueous ion दो इलेक्ट्रॉन गेन करता है, कॉपर सॉलिड में जाता है, और उसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कितना होता है, 0.34 वोल्ट। आप कंप्लीट सेल रिएक्शन लिखनी है आपको, क्या लिखनी है बेटे? कंप्लीट सेल रिएक्शन लिखनी है। कंप्लीट सेल रिएक्शन आप कैसे लिखोगे? कंप्लीट सेल रिएक्शन कैसे लिखोगे? आप दोनों तरफ से इलेक्ट्रॉन को कट कर दीजिए। देखिए दोनों तरफ से इलेक्ट्रॉन अगर बराबर है तभी कटेंगे, इक्वल होने चाहिए तभी आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हो। अगर इक्वल नहीं है तो आप किसी भी एक सिंपल वैल्यू से मल्टीप्लिकेशन करिए पूरी रिएक्शन को और इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करके कट करिए, जो आपको फर्स्ट टाइम सिखाया गया था रिएक्शन को बैलेंस करना। आप देखिए क्या क्या बचा, लेफ्ट हैंड साइड पे क्या बचा, लेफ्ट हैंड साइड पे बचा जिंक सॉलिड और copper plus two aqueous ion, मैंने दोनों को लिखा। राइट हैंड साइड पे क्या बचा बेटा, जिंक प्लस टू आयन और कॉपर सॉलिड, दोनों लिखा। अब याद रखिएगा कि जो भी आप इन दोनों रिएक्शन में किसी भी सिंपल रेशियो का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, बट वो कभी भी उसके स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल में मल्टीप्लिकेशन में नहीं होगा। अब इनको जोड़ दीजिए, जोड़िए तो कितना आएगा बेटा, 1.1 वोल्ट। माने पूरे सेल का जो स्टैंडर्ड सेल है ना, E, E naught of cell, वो कितना निकल के आया, 1.1 वोल्ट। अच्छा, एन की वैल्यू कितनी है? एन का मतलब होता है, मैंने पहले बताया था, number of transfer of electron और number of gain of electron और number of lose of electron. तो यहाँ पर बेटा ट्रांसफर कितना हो रहा है, जब सोचो जब दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकले होंगे वही ना दो इलेक्ट्रॉन इस कॉपर ने एक्सेप्ट किए हैं, तो दो ही इलेक्ट्रॉन का तो ट्रांसफर हुआ है, यानी एन का वैल्यू कितना हो गया, दो हो गया।
ई सेल कैसे निकालते हैं? हमेशा ई सेल निकालते हैं E O P of anode plus E R P of cathode, इन दोनों को जोड़ के हम लोग ई सेल निकालते हैं। इसी तरीके से हम लोग ई नॉट सेल भी निकालते हैं, E naught O P of anode plus E naught R P of cathode. इस तरीके से अप्लाई करिए यहाँ पर नेक्स्ट इक्वेशन को। E cell is equal to E naught cell minus zero point zero five nine divided by two, because N का वैल्यू दो था। Log concentration of product, product में क्या है बेटा आपके साइड? प्रोडक्ट में एक तो कॉपर सॉलिड है, दूसरा Z N plus two aqueous ion है। तो मैं, मुझे तो आयन ही लेना है, इनकेस ऑफ सॉलिड तो वन हो जाता है, तो यूनिटी मैंने नहीं लिखी, वन नहीं लिखा, वन का मल्टीप्लिकेशन नहीं करा, क्योंकि वन से मल्टीप्लिकेशन सेम ही रहेगा। रिएक्टेंट में क्या आएगा? रिएक्टेंट में बेटा जिंक सॉलिड है, copper plus two aqueous ion है, तो जिंक सॉलिड का यूनिटी वन हो गया क्योंकि सॉलिड स्टेट में है, प्योर स्टेट में, और कॉपर आयन का आप कंसंट्रेशन लिखोगे। आगे बढ़ते हैं, ई नॉट ऑफ सेल आपने कितना निकाला था बेटा? 1.1 निकाला था आपने, ऊपर देखिए यहाँ पर 1.1 निकाला था आपने, माइनस जीरो पॉइंट जीरो सिक्स मैंने इसलिए लिया है, अप्रोक्सीमेटली इसको 0.06 मान लिया, divided by two log Z N plus two ion upon copper plus two ion, ये दोनों कंसंट्रेशन का रेशियो है। अब इनका रिप्रे-, अब इस तरह से उनको सॉल्व करते हैं। रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं? रिप्रेजेंटेशन होता है बेटा anode half cell double vertical line. मैंने आपको पहले बताया था सिंगल वर्टिकल लाइन फेज को डिफरेंस करती है, double vertical line salt bridge को डिनोट करती है, एंड कैथोड हाफ सेल इसी के थ्रू तो आपने जोड़ा था। इस तरह से रिप्रेजेंट करना है, यानी zinc solid left hand side पे जो होगा वो आपका इलेक्ट्रोड है, ये आपका एनोड है, ये आपका कैथोड है, ये उसका इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन है। इनका कंसंट्रेशन मोलर में दिया होगा आपको, C one molar, C two molar. अब इसको रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं आयनिक फॉर्म में? बिल्कुल सिंपल, देखिए एक सेल बन गया, पूरा सेल कैसे बन गया? Zinc solid, single vertical line Zn plus two aqueous, double vertical line salt bridge. फिर क्या आ गया? ये आपका हो गया एनोड हाफ सेल, ये हो गया आपका cathode half cell, copper plus two ion, single vertical line copper solid. देख लिया बेटा आपने, इस तरीके से ये मेथड है किसी सेल को रिप्रेजेंट करने का। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू पे जाऊंगा और वहां पर आपको जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल हैं वो मैं डिस्कस करूंगा। Thank you for watching my video.